बढ़का सिंहनपुरा विकास पर्षत का द्वीतिय समाकम यानि वार्षिक आम सभा यानि जुटान पंद्रह नॉवंबर दो हजार देईस को पंचायत भवन में संपन्न हुआ वार्षिक आम सभा यानि जुटान का प्रारंभ दो हजार बाइस में चार दिसंबर को हुआ परका सिंहनपुरा विकास पर्षत के संस्थापक अध्यक्ष श्री रतिंद्रुकमार पूझा है इस पर्षत का मुख्य उद्देश्य है गाउं के विकास में गाउं से बाहर रहने वाले लोगों का गाउं में रहने वाले लोगों के साथ मिल जुलकर गाउं का सरवांगिन विकास करना साथ ही गाउं के सभी लोगों को चाहे वो गाउंवासी हूं या प्रवासी हूं एक प्लेटफॉर्म पर लाना एक दूसरे से जोड़ना औरों को जोड़ना तथा एक दूसरे के सुख दुख में भागिदार बनना और इसी उदेश्य से एक वाटसप क्रुप भी बनाया ग इस वाटसप ग्रुप के माध्यम से देश विदेश में फैले वड़का सिंगन पूरिया एक दूसरे के निकट आने लगे हैं एक दूसरे से परिचित भी होने लगे हैं एक दूसरे को जानने पहचानने भी लगे हैं और सबसे बड़ी बात एक दूसरे की प्रगती वह उन वड़का सिंगत्पूरा विकास पर्षत्वारा आयोजित द्वीतिय समागम यानि वार्षिक आम सभा यानि जुटान द्वीतिय के मुख्य अंश तक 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 दाड़ को हुआ हुआ है तब भी विकास परसर अपने संसाथियों से, विकास परसर का कोईजनल लक्षता हो, लक्षनमबर पर, कि हम गाउं के विकास में, गाउं के मुखिया थे, मतलब इस तरह का मज़त कड़े लिए, जहां पर वो गड़ती है, बड़िवार बाहर है, और घर बाहर है, और तोला ब तो यह लोगर जाता है, तो जहीं के विए परसरे तो यह लोगर है, किस्कास कारा है, किस्कार है, बड़िकास कारीं, लेकिन भिकास के लिए आदमित साथिये, और भाहिषारिक साथिये, आशा की जाती है कि बढ़का सिंगनपुरा विकास परशद अपने उदेश्य में सफल सिद्ध होगा और सभी संकुचित संकीन वादों यथा परिवार वाद, तोला वाद, जाती वाद को भूल भूलाकर गाउं के विकास के लिए एक जूट होकर प्रियास करेगा अपने गौरो शाली पराकरमी सम्रिद परंपरा को स्मरण करते हुए गाउं की गरिमा को गौरो वानवित करेगा झाली झाली परियास करेगा